दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही खूबसूरत प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे 25 बाई 25 house plan है। और दोस्तों, ये चारों तरफ से ओपन है। ये मान लो आप एक खेत में घर बना हुआ है 25 बाई 25 का। बहुत ही बेहतरीन सा प्लान मैंने यहाँ पर क्रिएट किया है आप लोगों के लिए। हमारे पेड सब्सक्राइबर हैं, पेड यूजर्स हैं, उन्होंने इस मॉडल की डिमांड की, उन्होंने हमें से कॉन्टेक्ट किया। उनके कहने पर, उनकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने हाउस ही क्रिएट किया है। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे 25 बाई 25 फीट में। पूरा मैं ओवरऑल आपको डिस्कस करने वाला हूं, तो बने रहे इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झागड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल Small House plan. अगर आपने Small House plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें जिससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप देख सकें। दोस्तों, इस मॉडल की खासियत ये है कि ये चारों तरफ से ओपन है और साथ ही साथ जो इसका front elevation वो आपको बेस्ट मिलता है car parking के साथ। तो अगर हम इसका जूम करके दिखाना चाहूँ आपको इस मॉडल को, तो आप देखिएगा जूम करके आप देखते हैं तो चारों तरफ मैंने रेलिंग इसीलिए दिया है क्योंकि चारों तरफ से ओपन है। ये आपका car parking का एरिया है, ये आपका मेन डोर है और 25 बाई 25 से हट करके दोस्तों ये स्टेयर्स है। मैं पहले इस पेड़ को रिमूव कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे आप ये देखिए 25 बाई 25 जो एरिया मकान, ये जो स्टेयर्स बनी है, हालांकि ये थोड़ा अलग जगह में बनी है क्योंकि चारों तरफ ओपन था तो 25 बाई 25 में मकान, लेकिन स्टेयर्स जो बाहर से दिए उनकी रिक्वायरमेंट थी कि स्टेयर्स के बाहर से होनी चाहिए, तो आप स्टेयर की बाहर से दी है दोस्तों तीन फीट का, जो कि आप चढ़ पाएंगे। front elevation की बात करें तो पूरा इसका मैं बताऊंगा, ये बेडरूम वगैरह, इसका car parking का शायद, और ये आपका जो ये एरिया दिख रहा है तो ये भी पूरा। तो सबसे पहले अगर हम ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसका दोस्तों ग्राउंड फ्लोर है इस मकान का, जो स्टेयर से यहाँ पर लगे, यहाँ से आप ऊपर जाएंगे और ये car parking का एरिया ओपन है जिसमें मैंने स्लोप दिया है और ये डोर है मेन डोर, और उसके साइड में दो विंडो दी है वेंटिलेशन के लिए। और ये जो आप देख रहे हैं डिजाइनिंग, ये देखिए दोस्तों जो स्लोप टाइप का देखा होगा आपने, कपड़े रखे रहते हैं तो एक डिजाइनिंग के पर्पज़ से काम आते हैं। और ये पिलर्स वगैरह हैं आपके चारों तरफ, देखिएगा। इस साइड भी ये डिजाइनिंग का पार्ट है, ये कुछ दोस्तों मैंने क्रिएट किया है, ये आपका मिस्त्री बनाएगा। अब हम बात करते हैं, जैसे आप स्टेयर्स के माध्यम से ऊपर चढ़ कर अंदर जाते हैं तो आपको डाइनिंग एरिया बड़ा सा मिल जाता है, बड़ा सा डाइनिंग एरिया मिलता है। और इसके जस्ट साइड में देखिए एक बड़ा सा विंडो है, क्योंकि इस साइड भी ओपन है, ये चारों तरफ ओपन है, इसलिए मैं बड़ा सा विंडो दिया वेंटिलेशन के लिए। इसके बाद आपको यहाँ पर देखिए ये बड़ा सा किचन मिल जाता है। इस किचन के एरिया के जस्ट बगल में आपको ये एक <clears throat> बाथरूम और ये आपका लेट मिल जाता है, लेट एंड बाथ ये मिल जाता है पूरा एरिया। ये आपका वॉशिंग एरिया यहाँ पर है। इस किचन के माध्यम से, क्योंकि दोस्तों पीछे भी ऊपर है तो किचन से ही पीछे जाने का मैंने एक रास्ता भी दो फीट का दिया है, इसे डोर से ये एक विंडो दिया है। इस किचन से आप आ जाते हैं पीछे, जो कि मैंने एक बालकनी टाइप का देखिए पीछे दिया है लगभग तीन फीट का।
ये आप यहाँ पर आ जाएंगे और अपना पूरा यहाँ पर लुक भी जो दिया है front elevation वो भी आप देख पा रहे होंगे। तो ये तो पूरा पोर्शन ये वाला हो गया आपका। अब हम बात करते हैं इस वाले बड़े से बेडरूम की। इसे मास्टर बेडरूम आप बोल सकते हैं, लगभग 10 बाई 15 फीट का ये बेडरूम है। इसके लिए डोर मैंने ये दिया है। इस बेडरूम में आप आ जाते हैं जिसमें मैंने दोनों तरफ से विंडो दिया है वेंटिलेशन के लिए, आगे से भी विंडो दिया, पूरा ओपन ये बेडरूम मास्टर बेडरूम आपका ये होने वाला है। ये एक बड़ा सा बेडरूम, ये डाइनिंग एरिया, ये किचन, ये लेट एंड बाथ वगैरह आपका 25 क्रॉस 25 में देखने को मिल जाता है। ये पूरा चारों तरफ से ओपन, जैसा कि मैंने आपको बता दिया, देखिएगा वेंटिलेशन के लिए डोर एंड विंडो वगैरह सब कुछ मैंने यहाँ पर दिया है। अब अगर हम बात करें इसके फर्स्ट फ्लोर की, तो आप देख पा रहे होंगे ये फर्स्ट फ्लोर है। इसमें कुछ भी मैंने डिजाइन नहीं किया, चारों छत बना दी और चारों तरफ रेलिंग लगा दी है जो आप देख पा रहे हैं। स्टेयर्स की अगर बात करें तो आप स्टेयर्स देखिए दोस्तों, या तो बारंदे जो आपका जो यहाँ से यहाँ से आप निकल के चढ़ सकते हैं, डायरेक्टली स्टेयर से चढ़ेंगे। इसके बाद आपको एक मिल जाता है एरिया जहाँ पर आप रुक सकते हैं, क्योंकि सीढ़ी लंबा होगा बिल्कुल, तो आप रुकने की व्यवस्था मैंने बनाई है। अगर आप वहाँ पर रुकना चाहते हैं, स्टेप एक दिया है। इसके बाद फिर से आप चढ़ेंगे और टर्न होकर आप ऊपर आ जाते हैं, जिससे आप छत पर मूव कर पाएंगे। ये रेलिंग मैंने दी है दोस्तों स्टेयर्स को देखिएगा, जिससे आप इस तरफ क्योंकि ओपन होगा तो आपका प्रॉब्लम ना हो, ये रेलिंग है। और ये पूरा एरिया आपको देखने को मिल जाता है। पीछे ये पीछे का पोर्शन है जो कि मैंने 2.5 से 3 फीट का क्रिएट किया, ये विंडो वगैरह, ये car parking आपका। तो ये पूरा मॉडल आपका 25 क्रॉस 25 में विद car parking क्रिएट होकर आ जाता है। ये मॉडल कैसा लगा, इसकी अगर हम कॉस्ट की बात करें, कॉस्ट कितना लगेगा, तो उसके लिए आप हमारे small house plan एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। वो दोस्तों पूरा कॉस्ट फाइंड आउट कर देता है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या आप प्ले स्टोर पर जाकर वहाँ भी small house plan सर्च करेंगे तो आपको एप्लीकेशन मिलेगा और आप उसे डाउनलोड कर पाते हैं। उसमें पूरा आपका कितना मटेरियल लगेगा, कितना इसका कॉस्ट लगेगा, वो सारा फाइंड आउट करता है। तो ये प्लान आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। कोई भी डाउट है या कोई भी सजेशन है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। हमने जैसा कि आपको बताया पेड सर्विस का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में है, वो आप मेरा व्हाट्सएप नंबर आप हमें कांटेक्ट करें, आपसे मैं बात करके आपकी रिक्वायरमेंट को समझ करके आपके अकॉर्डिंग हाउस क्रिएट करता हूँ। लेकिन वहाँ पर आपको पेमेंट करना होता है, उसके बाद ही हाउस क्रिएट होता है। तो इस मॉडल के बारे में क्या ओपिनियन है मैं ज़रूर बताएं। Thanks for watching.